नमस्कार दोस्तों, मैं पर्व वैद्य इस वक्त cinespeaks की तरफ से लाया हूँ ब्रेकिंग न्यूज़। Sameet Thakkar, जिसके बारे में हमने सुबह भी बात करी थी कि उनका जो मामला था ट्विटर पे उन्होंने <clears throat> Aurangzeb कहकर पुकारा था Uddhav Thackeray को। अब जो उस मामले की सुनवाई थी वो आज होनी थी, मजिस्ट्रेट कोर्ट से एक बड़ा डिसीजन आना था और Supreme court में भी ये याचिका दायर की गई थी, पर Supreme court ने इस मामले को लेने से ही मना कर दिया। उन्होंने कहा कि हम इतने छोटे और ये सब मामले एंटरटेन नहीं करेंगे। मुझे ये बात बहुत ही जाहिर सी है कि Supreme court ऐसे केसेस नहीं लेता है, क्योंकि पहले भी Supreme court ने कई यूपी के जर्नलिस्ट वगैरह और बहुत सारे ऐसे लोग थे जिनके खिलाफ ऐसे Case डाले गए थे और तब भी Supreme court को अप्रोच किया गया था। Supreme court का कहना ये है कि हम ऐसे केसेस नहीं लेते हैं, ये सब केसेस लोअर कोर्ट्स में ही अगर सुलझ जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ये केसेस Supreme court के लायक नहीं है, जो एक तरह से सही भी है। अब मैं बताता हूँ, जो नागपुर में मजिस्ट्रेट कोर्ट से डिसीज़न आना था वो आ चुका है और वो बहुत बड़ा डिसीज़न है, क्योंकि नागपुर में Case चल रहा था, एक Case चल रहा था, जो तीन, तीन Case चल रहे थे, तो एक जगह नागपुर भी थी जहाँ Case चल रहा था। अब वहाँ से 21 दिन jail में रहने के बाद फाइनली अब जो है Sameet Thakkar को रिहाई का ऑर्डर दिया गया है। अब वो बाहर निकल सकते हैं और वो bail पे हैं, bail पे बाहर जा सकते हैं, उन्हें अलाउड है। तो अब जो है ये कई मामले खड़े हो रहे हैं और बहुत बड़ी बात है हो चुकी है ये, क्योंकि एक ही क्राइम और तीन अलग-अलग जगह जो इसके केसेस चल रहे हैं वो कितना गलत है और क्या लॉ में ऐसा कहीं लिखा है या नहीं लिखा है, क्योंकि ये बात सीधा अब भारत के कानून पे आ जाएगी, क्योंकि ये थोड़ी विचलित सी बात हो चुकी है अब कि एक ही Case और तीन-तीन जगह चल रहा है। Supreme court ने लेने से मना कर दिया। उसके बाद, अ, जो ऋषि ठक्कर थे, भाई Sameet Thakkar के, उन्होंने गवर्नर से जाके बात करी तो उन्होंने इस मामले में थोड़ी सी अपनी राय दी और मामले में बताया, उस पर, अ, रोशनी डाली अपने तरफ से। उसके बाद उन्होंने जो शिवसेना के एक वकील थे उन्होंने इनके खिलाफ वापस से Case कर दिया, तो ये वापस से jail में चले गए, तो बाहर आए फिर jail में गए। Sameet Thakkar इन दिनों बहुत ही ज़्यादा परेशानी में रहे हैं। तो अब जो है ये बातें आ रही हैं कि कितना, क्या, कितना गलत था ये सब करना कि तीन अलग-अलग जगह Case चला के और तीन अलग-अलग जगह से bail लेना पड़ रहा है किसी इंसान को, तो ये किस हद तक और कितना गलत है ये जानने वाली बात रहेगी। तो आज की बड़ी न्यूज़ थी ये, बहुत बड़ी, बहुत बहुत धन्यवाद हमारी तरफ से। मिलते हैं।